हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Mazedaar Review में। और आज हमने लाए हैं doms के दो दो प्रोडक्ट, और ये जो दोनों प्रोडक्ट आप देख रहे हैं इसका प्राइस ऑलमोस्ट सेम है, क्योंकि इसका प्राइस सात सौ पचास रुपये है और इसका प्राइस सात सौ निन्यानवे रुपये है। केवल फोर्टी नाइन रुपीज़ का डिफरेंस है, लगभग सेम प्राइस है। तो देखना यह है कि कौन सा किट लेना बेहतर होगा। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले इसका बैग का क्वालिटी चेक करेंगे कि दोनों का बैग कैसा मिलता है। तो दोस्तों ये चेक करो, यहाँ पे ट्रांसपेरेंट सा बैग मिल जाता है। इसके बाद इसको भी खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कैसा बैग है इसके अंदर। तो गाइज यहाँ पे जो बैग मिला ये थोड़ा सा डिफरेंट है, ये ट्रांसपेरेंट सा बैग नहीं है और बैग का साइज इसमें बड़ा है। जो यहाँ पे गियर किट है उसका बैग का साइज थोड़ा सा बड़ा है। हैंडल ग्रिप का बात किया जाए दोस्तों तो यहाँ पे दिया हुआ है सिंगल ग्रिप है, एक ही है, इसको आपको टांग के ऐसे ले जाना होगा। अगर आप चाहते हैं स्कूल बैग के तौर पे यूज करना तो आप ये वाले जो डिनामिक्स किट है इसका इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे, इसमें केवल आपका colours आएंगे। लेकिन ये वाला जो बैग देख रहे हो इसको आप स्कूल भी ले जा सकते हो और स्कूल बैग की तरह भी यूज कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे टांगने वाला जो दिया हुआ है काफ़ी अच्छा है और कुशनिंग भी मस्त दिया हुआ है दोस्तों, इसका क्वालिटी काफ़ी बेहतर लग रहा है। यहाँ पे एक एक्स्ट्रा कंपार्टमेंट भी दे दिया है जो कि यहाँ पे मिसिंग लग रहा है दोस्तों। लेकिन यहाँ पे देखोगे तो इसका चैन का क्वालिटी दोनों का लगभग सेम है। यहाँ पे ग्रिप जो चैन का दे रखा है ये थोड़ा सा अलग है। और दोस्तों यहाँ पे दिया हुआ है कैमो में दे रखा है, तो मिलिट्री टाइप का दिया हुआ है, तो अच्छा लग रहा है देखने में। साइज़ का बात किया जाए तो ये कॉम्पैक्ट है, छोटा सा लग रहा है, और ये थोड़ा सा बड़ा है। और इसको आप बैकपैक के तौर पे यूज कर सकते हैं, इसको पीठ पे टांग कर अपना स्कूल भी ले जा सकते हैं। अगर चाहे तो स्कूल बैग के तौर पे भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लस पॉइंट हमको यहाँ पे ये लगा। दोस्तों अगर ये किट आपको चाहिए तो आप मीशो से ऑर्डर कर सकते हैं, काफ़ी कम प्राइस में वहाँ से आपको मिल जाएंगे। तो इसको खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ आते हैं। तो गाइस चैन का अगर बात की जाए तो चैन का क्वालिटी काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे दो दो कंपार्टमेंट दे दिए हैं, एक बाहर की तरफ है, इसके अंदर भी ढेर सारा स्पेस दे रखे हैं, और एक अंदर की तरफ है। तो इसका जो है डेली लाइफ में भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों निकालते हैं इसके अंदर क्या-क्या प्रोडक्ट हैं और आपको एक एक करके दिखाते हैं। तो गाइस सबसे पहले नज़र पड़ता है यहाँ पे एक शार्पनर पे, जो कि काफ़ी प्यारा सा एक शार्पनर दे रखा है, और इसके अंदर एक अलग कंपार्टमेंट है जिसमें आपका डस्ट जमा होगा, यहाँ से आपको शार्प करना है। तो दोस्तों एक शार्पनर मिल जाते हैं इस किट के अंदर। इसके अलावा एक ग्लिटर दिखा दोस्तों, जो कि यहाँ पे छः कलर में ग्लिटर दे दिया। ये भी काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का है दोस्तों। ये ग्लिटर का इस्तेमाल किया जाता है प्रोजेक्ट बनाने में। अगर स्कूल का प्रोजेक्ट बना रहे हैं उस समय आप यूज कीजिएगा तो आपका प्रोजेक्ट काफ़ी डिफरेंट बनेगा। इसके अलावा और भी चीज़ें इसके अंदर देखते हैं दोस्तों। तो गाइस एक यहाँ पे निकला है doms का ड्राइंग किट। ये ड्राइंग किट अगर देखोगे तो इसके अंदर जो दे रखा है ड्राइंग पेंसिल्स है, सारे पेंसिल्स इसके अंदर मिल जाएंगे। H B, two B, four B, six B, eight B and ten B. मतलब जैसे जैसे आगे की तरफ बढ़ोगे वैसे वैसे डार्कनेस बढ़ते जाता है, तो डार्क कलर होते हैं इसका, ड्राइंग के लिए काफ़ी अच्छा होता है। ड्राइंग पेंसिल है दोस्तों, इसको खोलते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ इसके अंदर क्या क्या चीज़ है। इसका प्राइस का बात करें दोस्तों तो यहाँ पे प्राइस जो है मात्र फिफ्टी रुपीज़ मेंशन किए हुए हैं, तो ये पचास रुपये के आते हैं।
तो गाइज इसका पेंसिल निकालते हैं और आपको दिखाता हूँ। वाओ गाइस देख सकते हो यहाँ पे एक eraser भी फ्री में दिया है, जो कि ड्राइंग के लिए eraser आते हैं। ये स्पेशल eraser है, इससे काफ़ी नीट एंड क्लीन इरेज होता है। यहाँ पे अगर देखोगे तो टू बी से लेकर के यहाँ टेन बी तक दे दिया। ये टेन बी वाले जो पेंसिल है वो काफ़ी ज़्यादा डार्क होंगे और टू बी वाले लाइट शेड होंगे। तो इसको भी चेकआउट कराते हैं आपको। तो दोस्तों ये रहा टेन बी पेंसिल, देख सकते हो कितना ज़्यादा डार्क चल रहा है। और इधर की तरफ बढ़ेंगे तो ये रहा एट बी पेंसिल, ये रहा सिक्स बी पेंसिल दोस्तों, फोर बी। तो गाइस देख सकते हो जैसे हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं यहाँ पे डार्कनेस जो है वो कमते जा रहा है। और ये रहा टू बी पेंसिल। तो ये पेंसिल का इस्तेमाल स्केच बनाने के लिए किया जाता है। डार्क पोर्शन के लिए आप डार्क कलर का इस्तेमाल करेंगे और लाइटर शेड के लिए ये वाला यूज करेंगे। तो ये टू बी है और ये टेन बी है। तो ड्राइंग अगर आप करना चाहते हैं तो उसके लिए काफ़ी अच्छा पेंसिल है ये। दोस्तों इस पेंसिल के इस्तेमाल करके आप रियल पोर्ट्रेट भी बना सकते हैं, किसी का फ़ोटो भी बना सकते हैं, बस बनाने आना चाहिए। तो इसको करते हैं साइड, फिर बढ़ते हैं अगले आइटम की तरफ। इस बैग से दोस्तों नेक्स्ट जो प्रोडक्ट निकला है ये काफ़ी डिफरेंट सा है और ये जो देख रहे हो ऐसा लग रहा है जैसे कार का चक्का है, लेकिन एक्चुअल में एक eraser है दोस्तों। ये काफ़ी नया प्रोडक्ट है doms का, ये अलग से अभी मार्केट में अवेलेबल नहीं है, इसी बैग के साथ मिलते हैं। तो काफ़ी अच्छा क्वालिटी का है, इसके बीच में प्लास्टिक दे रखा है और साइड से जो चक्का देख रहे हो ये eraser है। तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का eraser है दोस्तों। तो बढ़ते हैं अपने अगले आइटम की तरफ जो इस बैग से निकलने वाले हैं। गाइस हमारा जो नेक्स्ट आइटम होने वाला है इस बैग के अंदर, जो कि doms का Watercolor केक है और ये 12 शेड में आते हैं। दोस्तों ये काफ़ी अच्छा क्वालिटी के वाटर colours है और इसका प्राइस का बात करें तो मात्र पैंसठ रुपये यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के Watercolor होते हैं दोस्तों। इसको निकालते हैं और देखते हैं इसके अंदर कुछ फ्री भी मिलता है शायद। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो टोटल Watercolor जो है 12 शेड में है और एक ब्रश फ्री में आपको मिल रहा है। तो काफ़ी अच्छा है, इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। वाओ गाइज ये क्वालिटी चेक करो कितना प्यारा लग रहा है। इसका पैकेजिंग बहुत अच्छा है, इसके अंदर सारे कलर जो एकदम सेफ रहेंगे और कलर कॉम्बिनेशन भी बहुत अच्छा दिए हुआ है। मतलब जो यूनिक colours हैं वो सारे दे दिए हुए हैं जो आपको चाहिए होता है। एक बेसिक कलर सारा है, कलर मिक्स करके आप नया कलर भी बना सकते हैं। इसको यूज करने के लिए पानी से ब्रश को भिगाना पड़ता है, उसके बाद इस पर रब करके पेपर पर अप्लाई करना होता है। काफ़ी अच्छा ड्राइंग बनते हैं Watercolor केक से। इसको करते हैं साइड, फिर बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ जो कि हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट होने वाला है इस बैग के अंदर से। दोस्तों ये रहा doms का एक्स्ट्रा लॉन्ग कैरियोन। ये नॉर्मल सा कैरियोन है लेकिन ये काफ़ी अच्छा है। इसका प्राइस का बात करें तो तीस रुपये यहाँ पे दिए हुए हैं। इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं कि क्या डिफरेंस है इसके अंदर।
तो गाइस चेक कर सकते हो कितना बड़ा बड़ा कैरियन दे दिया हुआ है। ये थोड़ा सा बड़ा साइज का कैरियन है। और टोटल यहाँ पे कलर का बात करें तो 12 सेट दिया हुआ है, टोटल 12 सेट है। One two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, तो टोटल 12 सेट यहाँ पे दे दिया हुआ है। काफ़ी अच्छा कलर है और इससे भी आप ड्राइंग बना सकते हैं, काफ़ी प्यारा ड्राइंग बनते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ जो इस बैग से निकलने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट आइटम है ये doms के जंबो Oil Pastel. अभी जंबो Oil Pastel जो है मार्केट से पूरे तरह से गायब हो चुका है। तीन चार साल पहले की बात है जब doms का जंबो Oil Pastel आया करता था और जंबो वाले जो Oil Pastel होते हैं उसका क्वालिटी काफ़ी प्रीमियम होता है, लेकिन फिर से ये कम बैक किया है, वापस से मार्केट में आ चुके हैं doms के जंबो Oil Pastel. और इसका प्राइस का बात करें दोस्तों तो सौ रुपये यहाँ पे दिए हुए हैं। काफ़ी प्यारा होता है ये जंबो वाले Oil Pastel. नॉर्मल जो Oil Pastel होता है और ये दोनों में डिफरेंस क्या है वो भी आपको चेकआउट कराते हैं। इसके अंदर भी टोटल बारह सेट मिल जाते हैं, ट्वेल्व सेट है और इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा है गाइस। तो देख सकते हो कितना प्रीमियम क्वालिटी का है। एक टूल भी यहाँ पे दिए हुआ है जो कि स्क्रैचिंग टूल दे दिए हुआ है। नॉर्मल जो Oil Pastel होते हैं वो भी मैं आपको दिखाता हूँ, दोनों में डिफरेंस क्या है। तो गाइस ये है doms के नॉर्मल वाले Oil Pastel और ये है प्रीमियम वाले Oil Pastel जो कि जंबो। तो ये काफ़ी मोटा होते हैं, आप देख सकते हैं कितना छोटा लग रहा है इस वाले के सामने। तो ये जंबो वाले होते हैं जो काफ़ी मोटा होता है और इसका क्वालिटी भी अच्छा होता है, एकदम स्मूथ होता है। इससे जो भी आप बनाओगे रियलिस्टिक बनने वाला है। तो काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के है, सौ रुपये में आपको बारह कलर मिल जाते हैं। बढ़ते हैं अगले आइटम की तरफ जो इस बैग के अंदर होने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट आइटम है ये doms के स्केच मैक्स, और ये भी जंबो वाले स्केच मैक्स है दोस्तों। ये जो आप मेरे हाथ में देख रहे हैं नॉर्मल स्केच पेन है और ये वाला है जंबो स्केच पेन। तो दोनों में डिफरेंस देखते हैं कि क्या डिफरेंस है गाइस। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी बड़ा बड़ा कलर निकल जाते हैं जो कि जल्दी ख़त्म नहीं होंगे। देख रहे हो कितना सारा कलर, और यहाँ पे टोटल बारह सेट मिल रहा है, लेकिन काफ़ी ज़्यादा बड़ा है और इसका टिप भी जो है वो डिफरेंट होते हैं। दिखाते हैं आपको दोस्तों, ये देखो, ये जो टिप देख रहे हो काफ़ी मोटा टिप्स दे दिए हुआ है, जिससे पेंटिंग करने में, कलरिंग करने में काफ़ी आसानी होने वाला है। तो काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसी तरह अगर देखा जाए ये नॉर्मल वाला, तो ये नॉर्मल वाला देखो कितना पतला है और कितना कमज़ोर सा लग रहा है। गाइस इसका कलर कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा है और प्राइस का बात किया जाए तो मात्र सौ रुपये है। तो सौ रुपये में आपको इतना प्रीमियम क्वालिटी के मार्कर पेन मिल जाते हैं, स्केच पेन मिल जाता है, काफ़ी अच्छा है। और ये वाटर सॉल्यूबल भी है, तो इसको आप Watercolor के तौर पे भी यूज कर सकते हैं। तो दोस्तों इसको करते हैं साइड, फिर देखते हैं अगले प्रोडक्ट जो इस बैग से होने वाले हैं। तो हमारा जो नेक्स्ट आइटम है इस बैग के अंदर दोस्तों, ये doms का ग्रोव eraser. ये देख रहे हो दोस्तों, ये eraser है, मात्र पच्चीस रुपये में आते हैं और इसके साथ साथ दो रिफिल भी फ्री मिल रहा है। एक पेन के शेप में eraser है दोस्तों। ये जो eraser है इसका इस्तेमाल पेंटिंग बनाने के लिए किया जाता है। जब आप पेंसिल से स्केच बनाओगे तो वहाँ पे शार्प अगर इरेज करना होगा, मतलब पतला लाइन वगैरह देना होगा इरेज करके, तो उसके लिए काफ़ी अच्छा होते हैं। और जैसे ही आपको ये ख़त्म होगा तो आगे की तरफ प्रेस करोगे तो नया टिप जो है आगे की तरफ आ जाएंगे, तो काफ़ी अच्छा है। इसके अंदर दो रिफिल भी फ्री दे रहा है और मात्र ये पच्चीस रुपये का है। दूसरे ब्रांड की तरफ अगर आप जाओगे तो काफ़ी महंगा देता है।
दोस्तों इस तरह का eraser जो है आपको पेंटिंग में, ड्राइंग में काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट आइटम होने वाला है ये स्केल, और ये स्केल छोटा स्केल नहीं है, बड़ा वाला स्केल है दोस्तों। ये टोटल देखोगे थर्टी सेंटीमीटर दे रखा है और ये चौड़ाई भी इसका काफ़ी ज़्यादा है और ये मजबूत वाले स्केल दे दिए हुए हैं। तो एक स्केल भी मिल जाता है, बड़ा वाला स्केल, काफ़ी अच्छा लग रहा है दोस्तों। इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ जो इस बैग के अंदर है, जो कि हमारा नेक्स्ट प्रोडक्ट है doms का ब्रश पेन। दोस्तों doms के अभी तक हमने थर्टीन शेड वाले ब्रश देखे थे, लेकिन यहाँ पे सिक्स शेड में ब्रश पेन दे रहा है, छः शेड वाले ब्रश पेन है। और इसके अंदर जो कलर है वो काफ़ी बेसिक सा कलर दे दिया हुआ है, जिससे आप कैलीग्राफी कर सकते हैं और प्रोजेक्ट में भी इसका हेल्प ले सकते हैं। दोस्तों इसका प्राइस का बात करें तो मात्र एक सौ तीस रुपये दिए हुए हैं और यहाँ पे टोटल छः ब्रश पेन मिल जाते हैं। तो खोलते हैं और आपको दिखाते हैं। तो गाइस देख सकते हो यहाँ पे total six colour of brush pen मिल गया, एक इसके अंदर ही है, निकालते हैं। तो देखो दोस्तों कितना प्यारा लग रहा है, ये जितना भी यूनिक कलर है वो सारा इसमें दे दिया हुआ है। इसके मदद से आप पेंटिंग जो है बना सकते हैं, काफ़ी अच्छा पेंटिंग बनेगा। ब्रश पेन और स्केच पेन में एक नॉर्मल सा डिफरेंस होता है, ये भी आपको दिखाते हैं। दोस्तों ये जो ब्रश पेन होते हैं इसका टिप जो होता है वो एक्स्ट्रा सॉफ्ट होते हैं, देख रहे हो कितना प्यारा है। और इससे आप कैलीग्राफी भी कर सकते हैं, कुछ भी लिखना चाहें कैलीग्राफी के रूप में लिख सकते हैं। काफ़ी अच्छा क्वालिटी का ये ब्रश पेन है दोस्तों। और अभी जो मार्केट में चल रहा है केवल doms का ही ब्रश पेन जो है वो चल रहा है, क्योंकि सबसे अच्छा ब्रश पेन doms ही बना रहा है। बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ जो इस बैग के अंदर होने वाले हैं दोस्तों। हमारा जो नेक्स्ट आइटम इस बैग के अंदर है, जो कि दो प्रोडक्ट और बच रहे हैं, ये रहा एक doms का बायलैटरल पेंसिल। यहाँ पे टोटल पेंसिल का बात किया जाए तो छः पेंसिल आपको मिल जाएंगे, लेकिन कलर का बात किया जाए तो बारह कलर मिलेगा। वो कैसे, तो आपको दिखाते हैं दोस्तों। तो गाइज यहाँ पे चेकआउट करो कि कितना कलर निकल रहा है। यहाँ पे टोटल कितना पेंसिल निकल रहा है, चार पेंसिल हुआ, पाँच और ये रहा छः। लेकिन देखोगे कि दोनों तरफ से कलर दिए हुए हैं। जैसे अगर ब्लू वाला आप उठाओगे तो इधर रेड भी है, तो एक ही पेंसिल के अंदर दो कलर मिल जाते हैं। तो इसी तरह से टोटल आपको बारह कलर मिल जाएंगे, काफ़ी अच्छा है। और इसका प्राइस का बात किया जाए दोस्तों तो ये प्राइस मात्र साठ रुपये दिए हुए हैं, सिक्सटी रुपीज़। तो बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ जो इस बैग के अंदर बच रहे हैं। तो गाइज ये रहा doms के आर्ट किट जोन। इसके अंदर जो है बना हुआ आता है पेंटिंग, काफ़ी सारे यहाँ पे आर्ट वर्क बने रहते हैं, बस आपको कंप्लीट करना होता है। तो इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं क्या क्या चीज़ है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखोगे तो नंबरिंग दिया हुआ है, छोटा छोटा जो डॉट दिख रहा है ये नंबरिंग है। नंबर को जैसे जैसे मिलाओगे वैसे बन जाएगा ड्राइंग और उसको आप कलर कर सकते हैं। इसी तरह से यहाँ पे दिया हुआ है, तो अभी पता नहीं चल रहा है, लेकिन जैसे आप नंबर को मिलाओगे तो ये सब पता चलने लगेगा। और यहाँ पे कलर बुक दिया हुआ है, इसके अंदर कलर कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा ड्राइंग बुक दे दिया दोस्तों। इस तरह से ढेर सारा एक्टिविटी मिल जाता है इसके अंदर जो आप कर सकते हैं और इससे आप बोर भी नहीं होने वाले। तो काफ़ी प्यारा सा है और इसके अंदर जो भी आर्ट मटेरियल मिला है उन सभी का इस्तेमाल करने का भी गाइडेंस यहाँ पे दे दिया हुआ है, मतलब कौन सा कलर आपको कब यूज करना है वो भी यहाँ पे मेंशन किया हुआ है।
तो गाइज काफ़ी अच्छा क्वालिटी का यहाँ पे दे दिया है ड्राइंग बुक, देख सकते हो इसमें कलरिंग भी आप कर सकते हैं, काफ़ी प्यारा लग रहा है। तो गाइज इसको करते हैं साइड, फिर देखते हैं और भी कुछ है क्या इसके अंदर। तो गाइज यहाँ पे देखो इसके अंदर कुछ भी नहीं बचा। ये बैग का क्वालिटी काफ़ी अच्छा लगा। अब बारी आता है दोस्तों doms के डिनामिक्स किट का, तो चलो उसको भी देखते हैं। तो गाइज इसका बैग का अगर बात किया जाए तो बैग का क्वालिटी इसका भी ठीक है, ट्रांसपेरेंट सा दिया हुआ है, लेकिन आप इसको स्कूल बैग के तौर पे यूज नहीं कर सकते हैं। इसका चैन का क्वालिटी भी सही है, तो इसके बाहर से ही आपको दिखाई दे दिया होगा कि क्या क्या चीज़ है इसके अंदर, तो ढेर सारे चीज़ इसमें भी दे रखे हैं। दोस्तों कुछ कॉमन चीज़ होगा जो कि दोनों बैग में आ जाते हैं, तो उसको भी देखेंगे। तो देखते हैं क्या क्या चीज़ है इसके अंदर। तो गाइस सबसे पहले यहाँ पे शार्पनर चेक करो कि इसमें दो दो शार्पनर दे दिया हुआ है। गियर किट के अंदर मात्र एक शार्पनर था और यहाँ पे दो शार्पनर दे दिया। ये शार्पनर सेम है जो कि दोनों में मिल जाते हैं, और ये थोड़ा डिफरेंट है दोस्तों, ये फुटबॉल के शेप में दिया हुआ है, हाफ फुटबॉल है, और इधर से आप शार्प करोगे इसके अंदर डस्ट कलेक्ट होंगे। देखते हैं अगला प्रोडक्ट इसके अंदर। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये doms का हेक्स Oil Pastel. ये हेक्सागोन के शेप में Oil Pastel है और ये भी मजबूत होते हैं, जैसे वहाँ पे जंबो वाले Oil Pastel थे उसी तरह का ये भी Oil Pastel है। और इसके अंदर दो टूल आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा, जो कि Sharpeners एक यहाँ पे दे दिया हुआ है और एक जो है जब Oil Pastel छोटा हो जाता है तो उसको लगा करके यूज करते हैं एक्सटेंड करके। इसका प्राइस का अगर बात किया जाए दोस्तों तो ये भी सौ रुपये दे दिए, तो दोनों सौ रुपये का ही है। वहाँ पे जंबो वाले भी सौ के थे, ये भी सौ के थे, तो दोनों लगभग सेम ही है Oil Pastel. लेकिन इसका पैकेट बॉक्स का बात किया जाए तो काफ़ी मजबूत दिया हुआ है, ये हार्ड प्लास्टिक से बना हुआ है, इसके अंदर आपका कलर एकदम सेफ रहने वाले हैं। तो बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट जो इसके अंदर होने वाले हैं। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है यहाँ पे doms के Wax Crayons, और ये भी एक्स्ट्रा लॉन्ग वाले दिए हुए हैं, तो इसको भी निकालते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पे वैक्स कैरियन सेम दे दिया जो कि दोनों बैग में मिल जाते हैं आपको। Oil Pastel भी सेम है, तो डिफरेंस क्या है वो देखना है कि कौन सा लेना बेहतर होगा। तो गाइज यहाँ पे इलेक्टेबल एक eraser मिल जाता है जो कि ये भी सेम है, जो कि उसमें भी था और इसमें भी दे रखे हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक eraser का पैकेट दे दिया हुआ है जो कि नियोन वाले eraser है, और इसका प्राइस का अगर बात करें तो मात्र दस रुपये दिए हुए हैं, और ये तीन तीन eraser इसके अंदर मिल जाते हैं। इसके बाद देखते हैं दोस्तों एक डिफरेंट चीज़ हमको दिखा जो कि ये ब्रश पेन और ये मेटालिक ब्रश पेन है। वहाँ पे जो ब्रश पेन था वो छः सेट का था, सिक्स सेट का था, लेकिन यहाँ पे दो सेट में है। एक गोल्डन कलर के मिल जाएंगे और एक सिल्वर कलर के मिल जाएंगे। इसका प्राइस का अगर बात करें तो फिफ्टी रुपीज़ दिए हुआ है दोस्तों। तो ये वाला जो ब्रश पेन है ये थोड़ा सस्ता पड़ा। इसके बाद बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट की तरफ। दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये doms का Colour Pencil, और इसका बॉक्स जो है वो काफ़ी अच्छा लगा, मेटल बॉडी दिया हुआ है, काफ़ी मजबूत है, इसके अंदर पेंसिल आपके सेफ रहेंगे। दोस्तों ये जो Colour Pencil है ये प्रीमियम क्वालिटी के है, टोटल 24 शेड आपको मिल जाते हैं और दो एक्स्ट्रा आपको फ्री में मिलेंगे। दो फ्री जो है वो गोल्डन और सिल्वर कलर का दे दिया, काफ़ी अच्छा पैकेजिंग है इसका। निकालते हैं और आपको दिखाते हैं कैसा क्वालिटी है पेंसिल का। तो गाइज यहाँ पे बॉक्स जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है।
तो दोस्तों ये रहा अपना पेंसिल जो कि काफ़ी सेफ़ है, इसके अंदर जो है आपका कलर सेफ़ रहेगा और इसका क्वालिटी काफ़ी अच्छा होते हैं, जिससे आप ड्राइंग बनाओगे तो वो हाइपर रियलिस्टिक सा बनेगा। तो दोस्तों ढेर सारा पेंसिल मिल जाता है, इतना पेंसिल काफ़ी है एक अच्छा ड्राइंग बनाने के लिए। देखते हैं अगला प्रोडक्ट जो इस पैक के अंदर है। तो गाइज हमारा जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये doms का मैक्स स्केच, जो कि सेम है, उसमें पहले भी मिल चुके हैं। इसका भी प्राइस जो है वो दो सौ रुपये है। दोस्तों बढ़ते हैं अगले प्रोडक्ट जो डिफरेंट हमको लग रहा है, ये डिफरेंट प्रोडक्ट है doms का हाईटेक। ये हाईटेक देखोगे तो इसमें चार पीस मिल जाते हैं। चार पीस मतलब geometry का आपको सारा सामान इसके अंदर आ जा रहा है। तो निकालते हैं और आपको मैं दिखाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे एक स्केल मिल जाता है, रूलर स्केल हो गया, compass वगैरह सब कुछ इसके अंदर मिल जा रहा है। ये रहा आपको। इसके अलावा देखोगे तो यहाँ पे दो ट्रायंगल वाले भी दे दिए स्केल, तो काफ़ी अच्छा है। मतलब कि geometry का सारा सामान आपको एक ही साथ मिल जा रहा है। इसका प्राइस का अगर बात करें तो मात्र बीस रुपये दिए हुए हैं, तो बीस रुपये में ढेर सारा चीज़ आपको मिल गया। दोस्तों इसके बाद देखते हैं अगला जो डिफरेंट प्रोडक्ट है doms का ग्रुप। ये ग्रुप प्लास्टिक कैरियोन है, नॉर्मल कैरियोन से ये काफ़ी डिफरेंट होते हैं। और दोस्तों ये सुपर स्मूथ का ब्रांडिंग यहाँ पे किया हुआ है, मतलब अच्छा क्वालिटी के हैं और यहाँ पे बारह सेट आपको मिल जाता है। तो खोलते हैं और दिखाते हैं कैसा कलर है। इसका कलर देख सकते हो, इसके ऊपर कोई भी पेपर नहीं लगा हुआ है। ये ग्रिप काफ़ी अच्छा होते हैं और ये प्लास्टिक कैरियोन है तो मजबूत है, ये जल्दी टूटेगा भी नहीं। इससे कलरिंग करने में इजी होता है। और इसका शेप जो है वो ट्रायंगल शेप दिए हुआ है, ट्रायंगल शेप में है। तो कलर जो है काफ़ी यूनिक यूनिक सा दे दिए हुए है। इसका प्राइस का अगर बात करें तो गाइज ये मात्र आपको मिल जाते हैं सिक्सटी रुपीज़ में, साठ रुपये में ये कलर आ जाते हैं। इसके बाद बढ़ते हैं अगला प्रोडक्ट जो इस बैग के अंदर है और ये भी आपको स्केल है जो सेम स्केल मिल रहा है, दोनों में सेम स्केल है। तो गाइज प्राइस भी सेम है, तो सारा चीज़ लगभग सेम ही निकला। कुछ प्रोडक्ट यहाँ पे डिफरेंट है, एक प्रोडक्ट और डिफरेंट निकला है दोस्तों यहाँ पे सुपर Dark Pencil. गाइज इसके अंदर टोटल पाँच पेंसिल होने वाले हैं और इसका जो प्राइस है वो मात्र थर्टी रुपीज़ दिए हुए हैं। और इसका जो शेप होगा वो ट्रायंगल शेप के होंगे, तो काफ़ी अच्छा पेंसिल आता है doms का। दोस्तों यहाँ पे देखोगे तो ऊपर में डिफरेंट कलर दे दिया हुआ है। जैसे अगर मान लो कि घर में चार पांच बच्चे हैं तो वो सभी का अपना अलग अलग कलर रहेगा, तो पहचानने में इजी होगा कि हाँ ये पेंसिल मेरा है तो ये तुम्हारा है। तो दोस्तों इसको निकालते हैं और देखते हैं क्या अलग है इसमें। तो गाइज यहाँ पे अगर देखोगे तो यहाँ पे ऐसे लग रहा है जैसे छिला हुआ है पेंसिल को, और इसके कारण ग्रिप जो है वो काफ़ी अच्छा हो रहा है। इससे आपका हाथ पे ज़्यादा जोर नहीं पड़ेंगे और इससे हैंड राइटिंग भी काफ़ी अच्छा होते हैं, क्योंकि ये एक्स्ट्रा Dark Pencil है, इसका जो डार्कनेस है वो काफ़ी अच्छा है। दोस्तों देखते हैं और भी प्रोडक्ट इसके अंदर है, जो कि दो प्रोडक्ट दिख रहा है। तो दोस्तों ये रहा doms का स्टेंसिल, इसको खोलते हैं और आपको दिखाते हैं ये क्या चीज़ है। दोस्तों ये प्लास्टिक का दिया हुआ स्टेंसिल, अगर आप प्रोजेक्ट बना रहे हैं और उसमें ऐसा फॉन्ट लिखना चाह रहे हैं जो लगे कि कंप्यूटर से प्रिंट किया हुआ है, तो उसके लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसकी मदद से जो भी आप लिखोगे ऐसा लगेगा जैसे टाइपिंग से लिखा गया है, तो काफ़ी अच्छा प्रोजेक्ट आपका बनेगा। दोस्तों इसका प्राइस का अगर बात करें तो यहाँ पे प्राइस जो दिए हुए हैं पंद्रह रुपये यहाँ पे दे रखे हैं। इसके बाद बढ़ते हैं एक और प्रोडक्ट जो इस बैग के अंदर से है। दोस्तों ये नॉर्मल वाला ड्राइंग बुक दे दिया हुआ है। ये जो ड्राइंग बुक है पूरा ब्लैंक है और इसका प्राइस का बात करें तो ये प्राइस पच्चीस रुपये यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। तो इस बैग के अंदर से भी ढेर सारे चीज़ निकल जाते हैं। इन दोनों में से वैल्यू फॉर मनी कौन है आपको कमेंट करना है, doms का डिनामिक्स किट या फिर doms का आर्ट गियर किट। तो अगर आपको ये चाहिए तो आप लिंक दे दे रहे हैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप परचेज कर सकते हैं, काफ़ी कम प्राइस में मिल जाएगा। मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से इस चैनल को कर दो सब्सक्राइब और मेरे वीडियो को कर देना लाइक। फिर मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।